Dear student, good evening. आज का हमारा अध्ययन विषय है सेक्सटेंट सर्वेक्षण, Sextant surveying. इस विषय में हम अध्ययन करेंगे इसका सामान्य परिचय और इसके प्रकार और इससे संबंधित जो सिद्धांत है उसका अध्ययन। तो सबसे पहले इसका सामान्य परिचय देख लेते हैं, इंट्रोडक्शन। सर्वेक्षण में जितने भी प्रकार के हाथ में पकड़ कर उपयोग किए जाने वाले जो उपकरण है उनमें सबसे अधिक उपयोगी और परिशुद्ध जो उपकरण है वो है सेक्सटेंट उपकरण। और अन्य उपकरणों की अपेक्षा ये जो सेक्सटेंट उपकरण है ये विशेष उपयोगी है, क्योंकि इसमें एक विशेष प्रकार का गुण है जिसकी वजह से इसे क्या किया जा सकता है, थल और जल दोनों स्थानों में आसानी से प्रयोग कर सकते हैं इसको। इसीलिए ये क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और परिशुद्ध उपकरण है। इसका प्रथम जो गुण है वो है थियोडोलाइट आदि के द्वारा इसमें कोण मापन में जो पश्च दृष्टि एवं अग्र दृष्टि पड़ने के बीच की अवधि में उपकरण को त्रिपाद स्टैंड में क्या करना पड़ता है, स्थिर करना आवश्यक होता है। किंतु इसमें क्या होता है, जो सेक्सटेंट है इस उपकरण के प्रयोग के लिए किसी भी प्रकार की त्रिपाद स्टैंड वगैरह की आवश्यकता नहीं होती। इतना ही नहीं, इसमें क्या होता है, जो नाव या पोत होता है उस पर रखे होकर के, यानी कि जो रखने की कोई भी व्यवस्था ना हो, इसके बावजूद ही हम क्या कर सकते हैं, वह पर जैसे पाए वैसे खड़े होकर के जो सेक्सटेंट है उसके द्वारा कोण माप सकते हैं। ये जो सेक्सटेंट उपकरण है ये कोण मापने की एक क्या है, उपकरण है। फिर इसकी द्वितीय जो विशेषता है महत्वपूर्ण वो है सेक्सटेंस के द्वारा किसी भी कोण को मापने के लिए थियोडोलाइट की भांति पहले पश्च दृष्टि तथा बाद में क्या किया जाता है, अग्र दृष्टि लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें दोनों बिंदुओं को एक साथ लक्ष्य किया जा सकता है। इसमें ये सुविधा दी जाती है कि जो दो बिंदु है अपना अग्र दृष्टि और पश्च दृष्टि, इनको पढ़ने के लिए दोनों बिंदु के एक साथ हम लक्ष्य कर सकते हैं और इस प्रकार ही एक ही प्रेक्षण में उन दोनों के बीच का जो कोण है उसको ज्ञात कर सकते हैं। ये इसका क्या है, दूसरी विशेषता है जो कि इसको क्या बनाता है, बहुत ही उपयोगी बनाता है। फिर इसकी तीसरी विशेषता की बात करें तो ये जो उपकरण है इसमें ऊर्ध्वाधर, क्षैतिज एवं नत तीनों प्रकार के कोण का अध्ययन कर सकते हैं हम। इसका खड़ी भी और जो क्षैतिज है उसको भी, और ये, ये जो नती ढाल है इसका उसका भी, ये तीनों प्रकार के कोण इसमें हम माप सकते हैं। ये सभी क्या है, इसके महत्वपूर्ण उपकरण है, सॉरी विशेषता है इस उपकरण के। उपरोक्त विशेषताओं के कारण यह क्या है, जो उपकरण है ये जल राशि सर्वेक्षणों जैसे कि नाव पर खड़े होकर के कोण मापने के लिए पढ़े जाते हैं। ये विशेष रूप से उसके लिए उपयोगी है, क्योंकि नाव पर खड़े होकर क्या सर्वेक्षण करने में थोड़ी समस्या जाती है, किसी त्रिपाद स्टैंड वाले में करे तो उसमें हिलने डोलने का डर या गिरने का डर होता है। लेकिन ये क्या होता है, इसको किसी भी त्रिपाद स्टैंड वगैरह में टिकाने की आवश्यकता नहीं होती, जिसे हम सामान्य रूप से अपने हाथ में पकड़कर ही इस लक्ष्य निर्धारित कर सकते हैं और कोण का मापन कर सकते हैं, चाहे वो क्षैतिज हो या नत हो या ऊर्ध्वाधर हो।
इसके अतिरिक्त इसको स्थलीय भाग में भी सर्वेक्षण के लिए उपयोग कर सकते हैं। इसमें अन्वेषी और अभियक्षी और प्रारंभिक एवं भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण तथा सौर प्रेक्षणों में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि इसका बहुत ही ज़्यादा उपयोग है। जो सेक्सटेंट है, उपकरण है, इसके आंशिक चाप की लंबाई जो है वृत्त की परिधि में एक एक छः भाग के बराबर होती है, एक अनुपात छः के भाग के बराबर होती है। इसी कारणवश इस उपकरण को सेक्सटेंट नाम से पुकारे जाते हैं। यानी कि इसमें क्या होता है, ये जो एक वृत्त है इसमें छह खंड बने होते हैं, इसी को one two three four five six, इसको ये दो हो गया, पाँच हो गया और ये सिक्स हो गया। इस प्रकार से ये छह भाग में होता है, जिसके बाकी के भाग को इसको कलर कर दो, एक भाग को छोड़ दो तो एक अनुपात ये छः में बन जाता है। इस प्रकार इसको बताया गया है, इसीलिए इसका नाम क्या है, सेक्सटेंट पुकारा जाता है। जो सेक्सटेंट है इसमें दो दर्पण लगा रहता है, इस प्रकार लगे होते हैं कि इसमें जो आंशिक चाप है जिनकी लंबाई जो साठ अंश तक सीमित होती है, इन पर 120 अंश तक के कोण पढ़े जा सकते हैं। सेक्सटेंट के संबंध में दो बातें विशेष उल्लेखनीय हैं, जिसमें प्रथम जो बात है वो है सेक्सटेंट के द्वारा मापा गया जो कोण है उनकी तली में होता है, जिस पर दोनों प्रक्षेपित बिंदु एवं दूरबीन होते हैं। यानी कि इसमें क्या होता है, सेक्सटेंट जो उपकरण है उसमें कोण मापने के लिए उसमें तली में जो कोण लिखा होता है, जिस पर दो बिंदु रहती है उसमें और एक दूरबीन लगा होता है जिसके माध्यम से उसे हम पढ़ते हैं। इसलिए यह जो कोण है वो सदैव क्षैतिज कोण नहीं होता, परंतु जिस प्रकार के सर्वेक्षणों में सेक्सटेंट का प्रयोग होता है उनमें इस बात की ओर ध्यान देने देते हुए मापे गए कोणों को क्षैतिज मान लेते हैं। और दूसरी इसकी बात है वो है सेक्सटेंट से मापे गए कोण का जो शीर्ष है, यानी कि जो शीर्ष उच्च भाग है, उसमें सर्वेक्षक की आंख पर होने के बजाय दोनों दर्श किरणों के प्रतिच्छेदन बिंदु पर होता है। यानी कि जो शीर्ष भाग है वहाँ पर क्या होता है, सर्वेक्षक आंख नहीं होता है, जो प्रतिच्छेदन बिंदु है वहाँ पास होता है। आई जो वे है, आई ऑब्जेक्ट जो है, जो मापा गया कोण है वो जितना छोटा होगा यह प्रतिच्छेदन बिंदु सर्वेक्षक के पीछे ही उतना ही दूर स्थित होगा। यानी कि ये क्या है, जितना हमारे नज़दीक ये ये कोई सर्वेक्षक है और यहाँ पर क्या कर रहा है, सर्वे कर रहा है सेक्सटेंट के माध्यम से, तो ये क्या है, ऑब्जेक्ट जो है ये नज़दीक दिखा रहा है, इतना नज़दीक, तो ये क्या है, हमसे उतना ही बहुत दूर है ये ऑब्जेक्ट हमारे, ये बता रहा है इसमें। यानी कि जितना नज़दीक हमें दिखेगा वो हमसे उतना ही दूर है। यही कारण है कि लगभग 300 मीटर से कम दूरी पर स्थित बिंदुओं के बीच का कोण मापने के लिए अथवा 1500 जो 15 अंश है इससे छोटे कोण को ज्ञात करने के लिए सेक्सटेंट का एक परिशुद्ध उपकरण है।
अब इसके प्रकार का अध्ययन करते हैं। बनावट के विचार से जो सेक्सटेंट उपकरण है ये दो प्रकार की होती हैं, एक है नाविक सेक्सटेंट्स और दूसरा है बक्स सेक्सटेंट्स। परंतु इनकी जो मूल रचना है वो मूलभूत नियम एक है, यानी कि दोनों की जो रचना का नियम है वो दोनों एक ही एक है। सबसे पहले हम अध्ययन करते हैं नाविक सेक्सटेंस यानी कि फर्स्ट प्रकार, इसके बाद हम बक्स सेक्सटेंस का अध्ययन करेंगे। नाविक सेक्सटेंस, इसका डायग्राम नीचे मिलेगा आपको। नाविक सेक्सटेंस को दिखलाया गया है, जो डायग्राम है वो नीचे जो डायग्राम है उसमें, चूँकि जो जल राशिक सर्वेक्षण एवं नाविक लोग है इस जो उपकरण है इसका सबसे अधिक प्रयोग करते हैं, क्योंकि इसे आसानी से ही हम क्या कर सकते हैं, पाल के साइड में खड़ा होकर के हम कोई भी कोण माप सकते हैं या पढ़ सकते हैं। इसे इसीलिए नाविक सेक्सटेंस के नाम से जाना जाता है। जो नाविक सेक्सटेंस है इनके महत्वपूर्ण जो अंग होते हैं वो निम्नलिखित है। फर्स्ट है आंशिक चाप। आंशिक चाप, सेक्सटेंस का आंशिक चाप लगभग 15 सेंटीमीटर अर्धव्यास वाले वृत्त का लगभग एक अनुपात छः भाग होता है। यह चाप दो सेंटीमीटर चौड़ी पीतल की चादर का बना होता है। इस चाप के मध्य जो पूरी लंबाई है उनमें एक सेंटीमीटर चौड़ी रत्तीज पट्टी होती है, जिस पर सेक्सटेंस की मुख्य मापनी अंकित होती है। जिस प्रकार आपने जो प्रिज्मेटिक कंपास देखा हुआ है उसमें क्या लगा होता है, एक गोल पट्टी लगी होती है जिसमें अंश लिखा होता है। उसी प्रकार इसमें एक अंश पट्टी रहती है जिसे रत्तीज कहा जाता है। ये एक सेंटीमीटर चौड़ी होती है जिस पर सेक्सटेंट की जो मुख्य आपनी है वो अंकित होती है। इस जो रचित पट्टी है या चाप पर शून्य अंश से दाईं ओर पाँच अंश तक और बाईं ओर 120 अंश तक के या 130 अंश तक के चिन्ह बने होते हैं, जो चित्र में प्रदर्शित है। जो नाविक सेक्सटेंट है इसके आंशिक चाप पर एक सेंटीग्रेड के अंतराल पर चिन्ह लगाए जाते हैं, एक अंश की, सॉरी ये अंश है, एक अंश के अंतराल पर चिन्ह लगाए जाते हैं। परंतु जो आवर्धक लेंस है जो नाविक सेक्सटेंस के आंशिक चाप पर सबसे छोटे चिन्ह हैं दस मिनट के, इसके अंतराल पर अंकित होते हैं। दोनों प्रकार के सेक्सटेंस में जो वर्नियर मापनियां हैं वो लगी रहती है, जिनकी अपतनांक जो है अल्पतमांक जो है बारह से दस सेकंड की होती है। ये जो वर्नियर कैलिपर्स है ये हम विज्ञान में अध्ययन किए हैं, जो मापनी है ये, इसका भी प्रयोग इसमें होता है।
फिर सेकेंड इसका जो अंग है वो है सूचक बाहु, सेक्सटेंस उपकरण का सूचक बाहु। जो सेक्सटेंस उपकरण है इसका जो सूचक बाहु है वो आंशिक चाप के केंद्र पर जो धुराग्र होता है वह पास होता है तथा जो आंशिक चाप के ऊपर खिसकने वाला होता है। सूचक बाहु के निचले भाग में एक आयताकार झिरी कटी होती है जिसमें आंशिक चाप का कुछ भाग दिखाई देता है। झिरी के निचले किनारे पर ढालू धार वाली एक छोटी प्लेट लगी रहती है जिसे सूचक प्लेट कहा जाता है। इस प्लेट की ढलवा किनारे पर एक छोटा सा रेखा चिन्ह अंकित होता है जो सेक्सटेंस के द्वारा प्रक्षेपित किसी कोण के माप को आंशिक चाप पर इंगित करता है। यानी कि इसमें एक छोटा सा रेखा चिन्ह है। जैसे कि हम एलिडेट में देखे थे कि उसमें क्या रहता है, एक छोटी सी केस लगी होती है जो क्या करता है, कोण मापन को, सॉरी, उसमें जो पढ़ते हैं ऑब्जेक्ट को उसको अध्ययन करते हैं। ऐसे ही इसमें एक चिन्ह रहता है जिसके माध्यम से हम कोण को इंगित करते हैं या चाप को इंगित करते हैं। ये देखिए, ये है आपका सेक्सटेंस उपकरण, नाविक सेक्सटेंस उपकरण कहते हैं इसको। ये इसका देखने का है, ऑब्जेक्ट लेंस वगैरह जो लगा हुआ है, इसे हटाएंगे आप लेंस को तो यहाँ से दिखाई देगा आपको। इसमें ये दूरबीन लगा हुआ है। ये आपका टेलीस्कोप है, दूरबीन, और ये आपका ऑब्जेक्ट when है जहाँ से आप दिखाई, आपको देखना है। और एक दूरबीन यहाँ पर आपका लगा रहता है इंडेक्स मिरर, और यहाँ पर आपका स्क्रू वगैरह है जहाँ से आप इसे सेटिंग कर सकते हैं। और ये अंश पढ़ने का आपका जो दिया हुआ है ये पट्टी है। फिर नेक्स्ट इसका अंग है क्लैंप। जो क्लैंप है वो सूचक बाहु के निचले सिरे पर एक स्प्रिटदार लैम्प होता है जो सूचक बाहु को अंशांकित चाप पर स्थिर रखता है। सूचक बाहु को अंशांकित जो चाप है उस पर घुमाते समय इस क्लैंप को बाएं हाथ की उंगली या अंगूठे के निरंतर दबाए रखते हैं। क्लैंप को छोड़ देने पर जो सूचक बाहु है अपने स्थान पर स्थिर हो जाता है। यानी कि इसको घुमाते समय आपको क्या करना है, उसको दबा कर रखना है ताकि वो स्थिर हो जाए जहाँ पर आप घुमाए हैं वहीं पर। यदि उसे छोड़ देते हैं तो वह क्या हो जाएगा, पुनः अपने पुराने वाले स्थिति में आ जाता है। फिर है टेंटेज पहिया, ये इसका नेक्स्ट अंग है। सूचक बाहु को अंशांकित चाप पर बहुत धीरे धीरे खिसकाने के लिए इस पहिए का प्रयोग किया जाता है, इसको घुमाया जाता है। यह जो पहिया है यह रैक पिनियन व्यवस्था के कारण सूचक बाहु को मंद गति से खिसकाता है। फिर है वर्नियर। आप विज्ञान में पढ़े होंगे प्रैक्टिकल में वर्नियर कैलिपर्स नाम का एक मापक होता है या मापनी होता है, ये वही है। टेंटेज पहिए पर एक स्थायी वृत्ताकार प्लेट लगी होती है, जिस पर एक एक मिनट के अंतर पर साठ चिन्ह बने होते हैं। इन प्लेट के सहारे सेक्सटेंस की वर्नियर मापनी लगी होती है, जिनकी अल्पतमांक बारह सेकंड होती है। टेंटेज पहिए को घुमाने पर जो मिनट वाली मापनी है वो स्थिर वर्नियर के सहारे घूमती है, इसी के सहारे घूमती है ये। इस प्रकार जो सेक्सटेंस के द्वारा प्रक्षेपित किसी कोण के अंशों को आंशिक चाप पर, मिनटों को जो सेक्सटेंस सॉरी टेंडेंस पहिए पर तथा बारह बारह सेकंड में मानों को वर्नियर पर पढ़े जाते हैं। जो आवर्धक लेंस वाले सेक्सटेंस है उनकी वर्नियर मापनी सूचक प्लेट पर अंकित होती है तथा इनकी अल्पतमांक जो है जो दस सेकंड की होती है। फिर नेक्स्ट इसकी जो अंग है वो है निर्देश दर्पण, इंडेक्स मिरर। जो सूचक बाहु के ऊपरी सिरे पर लगे हुए दर्पण को क्या कहते हैं, निर्देश दर्पण कहते हैं। इस दर्पण पर सूचक बाहु के साथ साथ घूमता है। ये क्या होता है, जो सूचक बाहु है उसी के साथ साथ घूमता है तथा आंशिक चाप के तल पर लंबवत होता है। निर्देश दर्पण जो है किसी वस्तु या बिंदु के प्रतिबिंब को सेक्सटेंस के दूसरे दर्पण जिसे क्षितिज चाप कहते हैं उस पर क्या करता है, जो रतिज भाग पर क्या करते हैं, प्रवर्तित कर देता है, जिससे हमें उसमें दिखाई देता है, जहाँ पर उसे दूरबीन के द्वारा देखा जा सकता है। यानी कि ये क्या करते हैं, किरण के माध्यम से इसे ट्रांसफर कर देता है। फिर क्षितिज चाप, सॉरी क्षितिज कांच है ये ग्लास। दूरबीन के सामने वाले दर्पण को क्षितिज कांच कहा जाता है। यह जो कांच है ये सेक्सटेंस के फ्रेम पर स्थायी रूप से कसा होता है तथा आंशिक चाप के तल पर लंबवत होता है। क्षितिज कांच का जो आधा भाग है वो क्या होता है, पारदर्शी एवं शेष भाग जो है रतिज होता है। जो सेक्सटेंस है उसके द्वारा दो बिंदुओं के बीच का कोण ज्ञात करते समय दूरबीन की जो नेत्रिका पर आंख रखकर एक बिंदु को क्षितिज कांच के पारदर्शी भाग में देखते हैं तथा निर्देश दर्पण से परावर्तित होकर आने वाले दूसरे बिंदु को प्रतिबिंब को रंजित भाग पर देखा जाता है। यानी कि जो नेत्रिका वाला भाग है, दूरबीन की नेत्रिक वाला भाग है, वहाँ पर हम क्या करते हैं, एक बिंदु को देखते हैं, वो क्या होता है, क्षितिज कांच के पारदर्शी भाग में देखता है। और जो निर्देश दर्पण है उसमें क्या होता है, प्रवर्तित होकर के जो दूसरे बिंदु है उसका प्रतिबिंब जो है हमें रंजित भाग में दिखाई देता है। इसलिए हम दोनों जो पार्ट है, बैक बेरिंग और फोर बेरिंग, दोनों को एक साथ पढ़ सकते हैं। यानी कि अग्रदृष्टि और पश्च दृष्टि दोनों को एक साथ पढ़ाई कर सकते हैं इसमें। इस प्रकार जो सूचक बाहु है उसको आवश्यकता अनुसार खिसकाकर दोनों बिंदुओं को क्षितिज कांच में एक साथ लक्ष्य करते हैं। ये इसका मुख्य विशेषता है।
यहाँ यह बात बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जब सेक्सटेंस का जो पाठ्यांश है वो शून्य होता है, उस समय जो क्षितिज कांच है और निर्देश दर्पण है वो एक दूसरे के समांतर हो जाते हैं, इसलिए उसमें क्या दिखाता है, शून्य दिखाता है। फिर नेक्स्ट आता है दूरबीन। ये इसका अगला अंग है जो दूरबीन है वो जो लक्ष्य बूंदे है उसको स्पष्ट देखने के लिए जो सेक्सटेंस फ्रेम है उस पर क्या लगा रहता है, जो क्षितिज कांच के दूसरी ओर एक छोटी दूरबीन लगी होती है, जिसके माध्यम से हम जो दूर में स्थित जो हमारा कोण है उसको मापने के लिए प्रयोग करते हैं। दूरबीन फ्रेम पर स्थायी रूप से कसी रहती है तथा इसका फोकसन जो है इस करने के लिए नेत्रिका को आगे पीछे कर सकते हैं हम। दूरबीन स्थायी रहेगा लेकिन इसमें जो नेत्रिका रहेगा उसे हम आगे पीछे कर सकते हैं। यह रंगीन कांच, क्लरेट ग्लास, जो नाविक सेक्सटेंट है इसमें निर्देश दर्पण के आगे तथा क्षितिज कांच के पीछे एक रंगीन कांच रहता है जिसमें तीन तीन गोल टुकड़े लगे होते हैं। सूर्य अथवा किसी अन्य चमकीली धातु को लक्ष्य करते समय चमक कम करने से उद्देश्य से इस टुकड़ों को आवश्यकता अनुसार संख्या में नीचे दर्पण के आगे व क्षितिज कांच के पीछे लगा दी जाती है, जिससे क्या होता है, इसमें चमक कम आती है। आवश्यकता अनुसार या आवश्यकता न होने पर इसे क्या किया जाता है, इन टुकड़ों को मोड़कर एक रेखा पर या एक ओर रखा जाता है। फिर है हत्था। ये क्या होता है, फ्रेम के निचले पार्श्व पर लकड़ी का बना होता है जो हत्था होता है, जिसे हाथ में पकड़ करके सेक्सटेंट से कोण मापते हैं। जैसे कि आप सभी को पता होगा किसी भी प्रकार की जो उपकरण है वो इस प्रकार से है, कोई उपकरण है तो इसमें एक हत्था लगा होगा। इसमें अब क्या करेंगे, इसे हाथ में पकड़ेंगे और यहाँ से फिर आप क्या करेंगे, देखेंगे इसको। ये इसी प्रकार का प्रयोग करते हैं इसको। ये हो गया। अब इसमें क्षैतिज कोण मापन, तो इसमें क्षैतिज कोण किस प्रकार से मापते हैं ये दिखाया गया है जो नाविक सेक्सटेंस है इसमें, तो इसे आप स्क्रीनशॉट कर लेंगे। क्षैतिज कोण कैसे मापना है इसको, और अपने फाइल में भी लिख लेंगे। इसमें फर्स्ट है कोण मापने में सेक्सटेंस को दाएं हाथ में पकड़कर नेत्रिका पर आंख रखिए तथा जो अंशांकित चाप है उसके तल को आंख तथा ए व बी जो बिंदु है हमारा उस पे लगाइए, यानी कि हमें उसको क्या करते हैं, लक्षित करना है जो ए व बी बिंदु है उसको। ये इसका विधि है जो कोण मापने का या कोण अध्ययन करने का। फिर सेकेंड जो विधि है या सेकेंड टाइप है वो है जो क्षैतिज कांच है उसके पारदर्शी भाग में ए बिंदु को लक्षित करना है तथा सूचक बाहु को इतना घुमाना है कि निर्देश दर्पण के द्वारा क्या हो जाए, जो बी बिंदु है उसका प्रवर्तित जो बिंब है या प्रतिबिंब है वो क्षितिज कांच के रंजित भाग में दिखाई देने लगे, यानी कि इसको लक्षित करना है हमें। फिर तीसरे में क्या होता है, जो सूचक बाहु है वो क्लैम्प पर से अंगुलियां हटाइए, जिससे क्या होता है जो सूचक बाहु है वो अंशांकित चाप पर कसे जाते हैं या कस जाए ताकि वो हिले डुले ना। अब क्या करेंगे, जो टेंटेज पहिए लगे होते हैं उनको इतना घुमाना है कि बी बिंदु पर प्रतिबिंब ए की बिंदु पर सही सही अध्यारोपित प्रतिबिंबित होते जाए, यानी कि ए और बी क्या हो जाए, एक दूसरे पर अध्यारोपित दिखाई दे। फिर चौथे में क्या करना है हमें, जो वर्नियर है स्केल है उसको पढ़ना है। इस पाठ्यांश कोण में ए ई बी के मान को प्रकट करेगा। यहाँ पर ये बात जो है पुनः भली भांति समझ लेना आवश्यक है, यानी कि इसको महत्वपूर्ण बात है यहाँ पर। इसमें कोण केवल उसी दशा में यथार्थ क्षैतिज कोण होगा जब दोनों दिए गए बिंदु एवं सर्वेक्षक की आंख एक क्षैतिज तल में स्थित होगा। ये नोट करना है आपको, तो आप इसे स्क्रीनशॉट करके रखेंगे। फिर है ऊर्ध्वाधर कोण मापन। अभी हम क्षैतिज कोण मापन देखे हैं, अब हम देखेंगे ऊर्ध्वाधर कोण मापन। जो ऊर्ध्वाधर कोण मापन है ये दो प्रकार के हो सकते हैं। एक है किसी बिंदु का क्षैतिज से ऊर्ध्वाधर कोण मापन और दूसरा है सर्वेक्षक की आंख पर बनने वाला दो बिंदुओं के बीच का कोण मापन। तो क्षैतिज से ऊर्ध्वाधर कोण मापना, इसका पहले अध्ययन कर लेते हैं हम। सेक्सटेंस के द्वारा किसी दिए गए बिंदु, मान लीजिए ए है, इस पर क्या करना है, जो क्षैतिज से ऊर्ध्वाधर कोण मापना है तो वो किस प्रकार से मापेंगे, उसकी विधि दी गई है। तो इसमें सबसे पहले हमें धरातल अथवा किसी दीवार आदि पर आंख से लेवल में कोई चिन्ह या बिंदु निश्चित करनी होगी। इसके पश्चात क्या करना है, सेकेंड में जो सेक्सटेंस को दाएं हाथ में लंबवत पकड़ करके नेत्रिका पर आंख को लगाना होगा या रखना होगा। इस चिन्ह या बिंदु को क्षैतिज कांच के पारदर्शी भाग में लक्ष्य करना है, यानी कि जो बिंदु हम चुने हैं उसको जो कांच है उसके क्षैतिज भाग में क्या करना है, उसको लक्षित कर देना है या उसको टारगेट कर देना है। इसके पश्चात उसको क्या करना है, जो बाएं हाथ की उंगली है उसमें क्लैम्प जो लगा रहता है उसको दबाते हुए जो सूचक बाहु है उसको घुमाना है, जिससे क्या हो जाए कि क्षितिज कांच के जो रंजित भाग है उसमें ए बिंदु का प्रतिबिंब दिखाई देने लगे, ताकि हम उसको पढ़ सकें। इसके पश्चात क्या करना है, जो टेंटेज पहिए है उसकी सहायता से ए बिंदु के जो प्रतिबिंब है उसको चुने गए जो चिन्ह है उस पर सही सही क्या करेंगे, अध्यारोपित कर देंगे, जिससे क्या होगा और वर्नियर कैलिपर्स को पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट जो है उसमें यह जो पाठ्यांक है उसे क्षैतिज से अर्थात जो आंख के लिए लेवल से ए बिंदु के ऊर्ध्वाधर कोण का मान प्रकट करेगा, यानी कि यह ए का जो मान है उसको प्रकट करता है। फिर क्या होगा, जो सर्वेक्षक की आंख पर बनने वाले ऊर्ध्वाधर कोण का मापन यह कैसे होता है, इसका अध्ययन करते हैं।
इसमें दो दिए गए बिंदु के बीच का सर्वेक्षक की आंख पर बनने वाला जो ऊर्ध्वाधर कोण है उसको ज्ञात करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें जो नीचाई वाले क्षैतिज बिंदु है या क्षैतिज कांच है उसके पारदर्शी भाग में लक्ष्य करते हैं तथा ऊंचाई वाले बिंदु के प्रतिबिंब को रंजित भाग में नीचाई वाले बिंदु पर अध्यारोपित कर देते हैं। जब ऊंचाई वाला बिंदु नीचाई वाले बिंदु की सीध में आ जा दिखलाई देने लगता है तो ये वर्नियर कैलिपर से क्या कर सकते हैं हम, उसको पढ़कर ऊर्ध्वाधर कोण का मान ज्ञात किया जाता है या मान ज्ञात कर लिया जाता है। इसके पश्चात है ये कंप्लीट हो गया आपका नाविक सेक्सटेंट जो है ये। अब सेकेंड आता है सेकेंड टाइप बक्स सेक्सटेंट। ये जो बक्स सेक्सटेंट है ये एक छोटा और हल्का और सुवाह्य ये उपकरण है, जिससे क्या होता है, जिसका आविष्कार का श्रेय जो है विलियम जोन्स नामक एक व्यक्ति है या विद्वान है उसको दिया जाता है। यह जो उपकरण है यह धातु से लगभग चार सेंटीमीटर गहरे तथा सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर व्यास वाले बेलनाकार बक्स के रूप में होता है तथा इसमें क्या, इसके द्वारा क्या कर सकते हैं, एक सौ बीस अंश तक के क्षैतिज ऊर्ध्वाधर तथा नत कोणों को मापा जा सकता है। प्रयोग कर सकते समय जो सेक्सटेंट है उसके ढक्कन को खोलकर उसे उपकरण के नीचे की जो चूड़ियाँ है उन पर कस देते हैं और बक्स सेक्सटेंट का ढक्कन जो है उसके स्टैंड का कार्य करता है, यानी कि इसका ढक्कन जो है इसका स्टैंड का कार्य करेगा। जो बक्स सेक्सटेंस है इसके वर्नियर का अल्पतमांक जो है एक मिनट होती है। अब इसके अंग के बारे में देखते हैं। इसमें सबसे पहला अंग है रजत चाप। यह जो चाप है ये जीरो अंश से एक सौ चालीस अंश तक के अंशांकित होता है तथा इस पर क्या होता है, जो अंश व जो आधे अंश के चिन्ह होता है वो बने रहते हैं, पूरे अंश और आधे अंश के चिन्ह। ये देखिए, ये है आपका बक्स सेक्सटेंस। अब सेकेंड इसका अंग है या भाग है सूचक बाहु। इसके जो निचले सिरे हैं इस पर एक मिनट अल्पतमांक वाला वर्नियर लगा होता है, जिसमें सूचक बाहु बक्स के भीतर निर्देश दर्पण से जुड़ा होता है। अतः ये क्या करता है, निर्देश दर्पण को घुमाने से सूचक बाहु जो आंशिक चाप पर है उस पर घूमता है। फिर सेकेंड इसका भाग है वो है समंजनीय आवर्धक लेंस। इस लेंस को क्या करते हैं, संपूर्ण अंशांकित चाप पर कहीं भी घुमाया जा सकता है और इस लेंस की सहायता से वर्नियर को पढ़ा भी जाता है। फिर है खंचित पेंच। इस पेंच के द्वारा निर्देश दर्पण व सूचक बाहु को घुमाया जाता है। इसके पश्चात है कुंजी यानी कि की, ये क्या करता है, इसके द्वारा उपकरण को समायोजित करते हैं। और फिर है अवलोकन छिद्र। इसमें क्या कर सकते हैं हम, यह छिद्र के माध्यम से जो बक्स सेक्सटेंस है उसके पार्श्व पर एक सरकवा प्लेट यानी कि इसको क्या कहते हैं, स्लाइड प्लेट लगा होता है, इससे में बना होता है ये, जो दूरस्थ विवरणों को लक्ष्य करने के लिए इस छिद्र में दूरबीन लगाई जा सकती है। परंतु सामान्यतः इसमें क्या होता है, जो बक्स सेक्सटेंट है उसको बिना दूरबीन के प्रयोग में लाया जाता है। फिर इसमें खांचा है, स्लॉट। तो ये स्लॉट क्या है ये देखते हैं। जो बक्स सेक्सटेंस है इसके पार्श्व पर एक खांचा बना होता है, जिसमें क्या किया जाता है, जो प्रक्षेपित किए गए विवरणों से आसानी से किरणें पर इस खांचे में होकर उपकरण में प्रवेश करती है। इस खांचे से होकर क्या करता है, उपकरण में प्रवेश करता है जो विवरण है वो। इस बक्स के जो भीतरी भाग है उसमें क्या होता है, दर्पण। ये दो प्रकार के होते हैं, एक निर्देश दर्पण और दूसरा क्षितिज कांच। निर्देश दर्पण जो है पूर्णतः ये रंजित होता है, जो रंजित होता है तथा इसे क्या किया जा सकता है, उपकरण के ऊपरी सतह पर लगे जो खंचित पेंच है इसके द्वारा खिसकाया जा सकता है। और जो क्षितिज कांच है उसकी जो ऊपरी आधा भाग है वो क्या होता है, जो रतिज एवं निचला आधा भाग है वो पारदर्शी होता है। यह जो कांच है उसमें अवलोकन छिद्र के सामने लगा होता है। उपकरण का समायोजन करने के उद्देश्य से जो क्षितिज कांच है उसको कुंजी के द्वारा खिसकाया जाता है या खिसकाया जा सकता है। इसके अतिरिक्त सूर्य आदि का जो प्रेशर है उसको करते समय या उसका प्रेशर करते समय आँखों को चमक से बचाने के लिए जो उपकरण है उसमें रंगीन कांच के जो टुकड़े दिए होते हैं उसका प्रयोग करते हैं। अब इसका प्रयोग विधि यानी कि जो बक्स सेक्सटेंस है इसकी प्रयोग किस प्रकार से की जाती है ये देखते हैं। जो बक्स सेक्सटेंट है इसका प्रयोग करने की विधि बहुत ही क्या है, नाविक सेक्सटेंट से मिलती जुलती है। किसी भी स्टेशन पर दो दिए गए बिंदु है उनके बीच का क्षैतिज कोण ज्ञात करने के लिए उपकरण को दाएं हाथ में पकड़कर बाईं ओर क्या करते हैं, बाईं ओर वाले बिंदु को अवलोकन छिद्र के क्षितिज कांच के पारदर्शी भाग में देखते हैं।
इसके पश्चात क्या होता है, बाएं हाथ से जो खंचित पेंच है उसको धीरे धीरे इतना घुमाते हैं कि दाईं ओर वाले जो प्रतिबिंब है या बिंदु है वो निर्देशित दर्पण पर प्रवर्तित होकर क्षितिज कांच के जो रंजित भाग है उसके बाईं ओर वाले जो बिंदु है उस पर अध्यारोपित प्रतीत होने लगे। इसके बाद क्या करते हैं, वर्नियर पढ़ लेते हैं। ये जो है ये उपकरण को डायरेक्ट अध्ययन करते हैं तभी पता चलता है। इसमें आपको उपकरण को देखने के बाद समझ में आ जाएगा। तो एक बार उपकरण को फिर से देख लेंगे आप। ऊर्ध्वाधर कोण पढ़ने के लिए इसमें क्या किया जाता है, जो उपकरण है उसको लंबवत पकड़कर निचले बिंदु को क्षैतिज कांच के पारदर्शी भाग में लक्ष्य करते हैं। फिर क्या करते हैं, उसके ऊपरी जो बिंदु है उसको प्रतिबिंब को जो रत्तिज भाग है उसके निचले बिंदु पर अध्यारोपित करते हैं। ये इसकी विधि है। फिर इसमें क्या होता है, सेक्सटेंस के द्वारा कोण मापते समय कुछ महत्वपूर्ण बात है जिस पर विशेष ध्यान देना होता है, वो निम्न है। इसमें फर्स्ट है, यदि जो प्रक्षेपित है या प्रेक्षित किए जाने वाले जो बिंदु है उनमें सर्वेक्षक से असमान दूरी पर स्थित हो तो वापस में क्या होते हैं, बिंदु को सदैव क्षितिज कांच के पारदर्शी भाग में तथा दूसरे वाले बिंदु को रत्तिज जो भाग है उसमें प्रतिबिंब द्वारा लक्ष्य करना चाहिए। ये ध्यान देना है आपको। और फिर सेकेंड ध्यान देने योग्य बात है वो है, अपेक्षाकृत अधिक चमकीले विवरण को प्रतिबिंब करने समय या प्रतिबिंब के द्वारा तथा कम चमकीले विवरण को क्षितिज कांच के पारदर्शी भाग में सीधा लक्ष्य करना चाहिए। यानी कि जो अधिक चमकीला है उसको क्या करना चाहिए, जो प्रतिबिंब है उसके द्वारा, और कम चमकीला को जो क्षितिज कांच है उसके द्वारा क्या करना चाहिए, सीधा लक्ष्य करना चाहिए। यदि दोनों विवरण अधिक स्पष्ट न हो तो उनमें जो भी विवरण अपेक्षाकृत अधिक स्पष्ट हो उसे प्रतिबिंब के द्वारा लक्ष्य करना चाहिए, ये कह गया है। फिर है नेक्स्ट है, यदि दोनों बिंदु सर्वेक्षक के बहुत समीप स्थित हो तो इनमें किसी एक बिंदु की सीध में पर्याप्त दूरी पर चुने गए बिंदु या विवरण के प्रतिबिंब को लक्ष्य करना चाहिए। फिर नेक्स्ट है, यदि दोनों बिंदु भिन्न भिन्न ऊंचाइयों पर स्थित हो तो उपकरण को इतना झुकाकर पकड़ना चाहिए कि दोनों बिंदु व सर्वेक्षक की आंख एक तल में आ जाए। फिर नेक्स्ट जो ध्यान देने योग्य बातें हैं वो है, यदि दो बिंदुओं के बीच का कोण यदि एक सौ दस अंश से अधिक हो तो उस कोण को क्या करना है, दो भागों में विभाजित करके मापना चाहिए, उसे एक साथ नहीं मापना चाहिए। इस कार्य के लिए दिए गए बिंदुओं के मध्य कोई तीसरा या बिंदु निश्चित नहीं कर लेते हैं। यानी कि यहाँ पर क्या करते हैं हम, ये जो दो बिंदु मापते हैं तो इसमें एक तीसरा बिंदु भी निश्चित करते हैं इसके मध्य में। इसके पश्चात क्या करते हैं, पहले एक बिंदु के निश्चित दिए गए बिंदु तक जो कोण मापते हैं वो एक कोण बन जाता है तथा इसके बाद निश्चित किए गए बिंदु के दूसरे बिंदु तक जो कोण मापते हैं वो माप लिया जाता है।
अब ये जो सेक्सटेंस है इसका सिद्धांत दिया हुआ है, प्रिंसिपल, तो इसे आप स्क्रीनशॉट करते जाएंगे। ये इसका डायग्राम है सेक्सटेंस के नियम का। ये इसका सिद्धांत है, इसे आप स्क्रीनशॉट करते चलेंगे। ये जो सिद्धांत है इसको आपको ना जब प्रयोग करेंगे इसका जो सेक्सटेंस है उसका, तब आपको समझ में आएगा। तो इसे आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए और फाइल में भी नोट कर लेंगे। अब हम अध्ययन करते हैं जो सेक्सटेंस उपकरण है उसके गुण व दोष के बारे में। सबसे पहले हम इसका गुण देखते हैं, इसके बाद इसका दोष देखेंगे। जो रस जल राशि सर्वेक्षण है इसके लिए जो सेक्सटेंस सर्वाधिक उपयोगी उपकरण है। इसके अतिरिक्त जो सेक्सटेंस के द्वारा किसी क्षेत्र का जो अवीक्षण प्लान है वो सरलतापूर्वक बनाया जा सकता है। ये इसका एक गुण है। फिर इसका सेकंड जो गुण है वो है सेक्सटेंस के द्वारा जल व स्थल दोनों का कोण मापा जा सकता है। ये इसके महत्वपूर्ण गुण या विशेषता है। फिर तीसरे नंबर पर है इस उपकरण के ऊर्ध्वाधर, नत और क्षैतिज तीनों प्रकार के कोण माप सकते हैं। ये भी इसका मुख्य विशेषता या उपयोग है या गुण है। फिर है जरीब एवं फीता सर्वेक्षण में सेक्सटेंस से प्रकाशीय गुणियों का कार्य किया जा सकता है या लिया जा सकता है तथा जो उन्नतोदर जरीब रेखाएं हैं उनके बीच के कोणों को मापा जा सकता है।
फिर इसका नेक्स्ट जो गुण है वो है किसी पूर्व निर्मित जो प्लान है उनके विवरणों को अंकित करने के लिए अथवा सर्वेक्षण कार्य की शुद्धता को जांचने के लिए ये जो सेक्सटेंस है ये क्या है, बहुत ही उपयोगी उपकरण है। हम उसकी पूर्व निर्धारित जो स्थिति है उसको यहाँ पर शुद्धता से जांच कर सकते हैं। फिर है सेक्सटेंस एक छोटा हल्का व क्या है, सुगम्य उपकरण है, जिसमें क्या होता है जो नाव या अथवा घोड़े पर चढ़कर भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि इसको आसानी से हम प्रयोग कर सकते हैं। सेक्सटेंस के द्वारा कोण मापने की विधि अपेक्षाकृत क्या है, सरल होती है। अब इसके अवगुण देख लेते हैं या इसके दोष देखते हैं। इसके दोष में ये है कि सेक्सटेंस के द्वारा 120 अंश से बड़े कोण को एक बार में मापना संभव नहीं है, यानी कि केवल इसमें 120 अंश को ही माप सकते हैं एक बार में। फिर है पंद्रह अंश से छोटे कोण को मापने के लिए सेक्सटेंस एक परिसिद्ध उपकरण नहीं है, यानी कि पंद्रह अंश से छोटे कोण को भी हम सही तरीके से नहीं माप सकते और 120 अंश के जो कोण है उसको एक बार में नहीं माप सकते, ये इसका दोष है। तो ये हो गया आपका सेक्सटेंट सर्वेक्षण।